हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है वर्गांग बंचाल और आप लोग मुझे देख रहे हैं एस नेटवक जोन यूट्यूब चैनल हिंदी सीरीज में वेल आज को जो सेशन है माइंड ब्लॉइंग और इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम करने वाले हैं हैं और हैंड्स स्टार्ट करते हैं है अगर के अगर अगर हम बात करें डियने सर्वर की तो सबसे पहले तो मैं आपको दिखाऊंगा कि डियने सर्वर कैसे इंस्टॉल किया जाता है Microsoft Windows Server 2019 पर अगर आप अपने घर में एक लैब सर्वर करना चाते हैं क्योंकि प्रोडेक्शन एंवार्मेंट में हम लोगों को पर्मिशन्स नहीं होती है कुछ भी अनांस्मेंट करने की सो आप अपना एक लैब सर्वर बिल्ट प्रोसेस किया था अगर आप लोगोंने वो मिस कर दिया है तो उसे आप देख सकते हैं वीडियो के आई बिटन से या फिर वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में भी जाकर आपको लिंक मिल जाएगा वहां से दिख लें अगर आप बिगना है तो कि Microsoft Windows Server 2019 किस तरीके से डिप्लॉय किया जाते है और अगर आपके पास चैल आपके वहां पर सॉल्व हो जाते हैं आप क्या करेंगे सबसे पहले आई उस इमेज डाउन्रोड कर लेंगे इसके बाद सर्वर 2019 अपने लाप सेटप में इंस्टॉल कर लेंगे और उसके बाद आज का ये सेशन हम लोग स्टार्ट करेंगे अब क्या करने वाले ही डिएए आजेलेंगे गे फिर इसके बाद मैं उस 1974 को करूँआगा कंफीगर यानि कि विस डेन सर्वर पर फोरवर्ड लॉक आप जों ॉर इवर्स लुक आप जन दोनों ही जोन के लेंगे और मेरे पास आती ए environment में name to IP or IP to name resolve कराने के लिए मेरा DNS server एकदम से query resolve करा देगा clear है जैसे हम primary server configure करेंगे हमें उस server पर required होगा कि हम उस server पर कुछ resource record create करेंगे why? so ये resource record क्यों ज़रूरत होती है इस resource record का मतलब ये है कि आपके production environment में कितने servers आने वाले हैं उन सभी की entries आपको यहां करनी है आपको उस servers के resource record create करनी है so resource record भी हम लोग create करेंगे अब जैसे resource record create होगे अभी तक हम लोगों ने क्या किया सबसे पहले DNS server install किया install करने के बाद हम लोगों ने उस पर forward look up zone reverse look up zone configure कर दिये यानि कि primary zone configure कर दिया resource record create कर दिये अब बारी आती है उस server की testing की कि क्या वो DNS server को आपका काम कर रहा है या नहीं so उसके लिए हम लोगों यहां पर एक tool या command यूज करेंगे via command prompt command prompt होगी ns look up ns look up के through हम लोग उस server को test करेंगे कि वो server हमारी query को resolve करा भी रहा है या नहीं ठीक है यह तक अगर आप professional है और आपने dns per server पर काम किया हुआ है so I hope यहां तक यहां तक यह सारी चीज़े आपको समझ में आ दो लेकिन हो सकता है कि आप लोगों ने कोई छोटी छोटी चीज़े miss कर दियो तो इस वीडियो को end तक दिखते रहे क्योंकि यहां पर अभी session complete नहीं होने माला है इसके बाद जब हम अपने primary dns server की testing कर लेंगे हम configure करेंगे secondary dns server right secondary dns server क्यों so that अगर primary server crash हो जाता है तो secondary server मेरा inquiry resolve करा सके correct है जैसे secondary server configure करेंगे उसके बाद हम लोग एक और final server configure करेंगे that is start zone right so यह primary zone secondary zone और start zone क्या होते है मैं इनके बारे में अलड़ी session complete कर चुका हूँ आज से पहले वाला session आप लोग प्लीज उस session को एक बार go through कर ले अगर आप लोगों को थोड़ी सी प्राबलम आ रहे हैं कि primary zone secondary zone और start zone क्या होता है तो आप उसे चेक कर ले उसका भी लिंक आपको वीडियो के i button पे उपर या वीडियो के description box में आपको मिल जाए right अब जैसे आपने primary secondary stuff तीनों आपने dns server configure कर लिए इसके बाद हम लोग एक और काम करेंगे क्या जो सबसे ज़्यादा important है वो काम यह है कि हमने अपने dns server पर यह चेक करना है क्या round robin की जो service है वो active भी है मेरे dns server पर यह नहीं right जैसे हम उसे भी check कर लेते हैं उससे benefit यह होगा कि मुझे पता रग जाएगा कि load balance primary secondary और रिस्टप के बीच में अनाम से हो रहा है या साथ साथ एक important चीज और configure करेंगे वो करेंगे हम query set वैल अगर मैं आपको बता हूँ dls में दो तरीकी की queries होती है recursive और iterative तो दोनों queries को ही हम यहाँ पर set करेंगे और कौन से dns server पर हम उससे set करना चाहिए recursive को और कौन सी को iterative वो हम लोग इस session में hands-on lab में देखेंगे correct और in last एक चीज और हम लोग देखने वाले हैं वो है aging और scavenging aging और scavenging को भी हम configure करेंगे so that हमारे जो unwanted resource record है मैं चाहूँ तो automatically delete हो जाए मेरे dns server से dns server पर unnecessary कोई load ना रहे तो यह सारी चीज आज के hands-on lab हम session में करने वाले तो चलिए एक बार servers की तरफ move करते हैं so friends आज का hands-on lab for dns server मैं अपने computer screen पर आ गया हूँ जहां पर मैंने आज भी virtualization setup इस्तिमाल किया हुआ है लेकिन आज मैंने vmware का type 1 hypervisor इस्तिमाल नहीं किया यानि कि asxi host को इस्तिमाल नहीं किया है आज मैंने type 2 virtualization setup यूज किया हुआ यानि कि vmware workstation और मैं आपको बता दू कि यहां पर अभी मैंने फिलाल vmware workstation पर तीन virtual machine यानि virtual servers install किये हुए Microsoft के server 1, server 2 and server 3 right so अभी सबसे पहले हम लोगोंने dns क्योंकि install करना है तो मैं क्या करता हूँ सबसे पहले server पर login कर लेता हूँ so that हम आज का जो process है इसे start कर सके dns के लिए so कर लेते हैं login और जैसी आप सबसे पहले login करेंगे आपके सामने server पर server manager console open होगी अगर आप काम कर रहे हैं laptop या desktop पर तो हो सकता है कि server manager console थोड़ा सा initialize होने में time लगा दे तो क्योंकि मैं अभी अपने environment में zone server processor यूज़ कर रहा हूँ just hardware पर मैंने virtual servers create की हैं तो ये थोड़ा सा fast होता है और फटफट यहां initialize हो जाती है so well dns install करने के लिए मुझे server manager console की ज़रूद पड़ेगी लेकिन अभी सबसे पहले मैं इसे कर देता हूँ close इसे हम बाद में इस्तिमाल करेंगे और आपको साथ-साथ मैं ये भी बता दूँ जब कभी आप dns को install and configure करने के बारे में सोच रहें और doesn't matter की production environment में आप काम कर रहें या फिर testing environment में दोनों ही सूरतों में आपको सबसे पहले dns को install करने से पहले कुछ requirements से कुछ parameters से वो fulfill करने पड़ेंगे such as आपको dns के लिए server operating system चाहिए इससे फर्ग नहीं पड़ता कि आप Microsoft server use कर रहे है या redhead तो आप कोई भी server use कर सकते हैं installation process जो है और configure process है थोड़ा सा change हो जाता है अगर आप redhead expertise हैं तो उधर आप उसे configure कर सकते हैं लेकिन जितनी भी चीज़े आज के session में में या windows server में करने वाला है क्योंकि मैंने अपने environment में windows को भी choose किया है अगर आप लोग में को कहेंगे तो मैं linux के ओपर भी अपना dns configuration का जो पूरा panel है जो सारी चीज़े हैं वो मैं आपको configure करकर दिखाऊँगा step by step लेकिन अभी हाल फिलाल के लिए आज हम कर रहे है microsoft windows server पर dns install and configure बहुत सारी चीज़े हम लोगों ने यहां करनी है so हो सकता है आज का जो यह session है थोड़ा से lengthy हो जाए but I swear कि आप इस session को कहीं भी बिल्कुल भी skip ना करें forward ना करें क्योंकि यहां पर हम जो production environment में एक live environment में आपको जो जरूरत होती है उस सारी requirement तो हम लोगों ने फुल्फिल कर लिए कि dns को install करने के लिए server operating system चाहिए so server operating system हमारे पास है मेरे पास यह Microsoft Windows Server 2019 है जो की latest है अभी हाल फिलाल में यही चल रहा है इस से अपर कोई भी Microsoft ने अभी तक server launch नहीं किया है second requirement हमें जो dns installation के लिए चाहिए वो है हमारे server पर एक static IP address यानि कि मुझे manually खुद यहां IP address configure करना पड़ेगा मैं IP से related भी एक चीज़ बता दूँ कि जब कभी आप dns server configure करते हैं और IP address assign करते हैं so सभी companies क्या करती है dns server पर public IP address assign करती है so मैं अपने environment में या public IP नहीं use कर रहा हूँ मैं use कर रहा हूँ private IP address so उस private IP address से ही मैं काम चलाने वाला हूँ लेकिन अगर आपने public address configure करना है तो इतना ज़्यादा कोई फर्क नहीं होता बस आपने IP address purchase करना होता और configure करना होता है so सबसे पहले मैं address भी configure कर देता हूँ इसके लिए मुझे right click करना होगा network पर and I hope अगर आपने servers पर काम किया है so आप मेरे से ज़्यादा बहतर जानते होंगे कि IP address एक server पर कैसे configure करते हैं यहां network and sharing center console के अंदर मैं click करूँगा change adapter setting and आप यहां देख सकते हैं मेरे पास दो LAN card adapter है इस server के अंदर so हाल फिलाल मैं भी एक adapter को कर देता हूँ disable and now मैं अपने first LAN card adapter पर अपना IP address configure कर देता हूँ statically इसके लिए मुझे इस पर right click करना पड़ेगा and then properties यहां पर अगर आप बात करें IP की so आपको दोनों ही IP address मिल जाएंगे IP version 4 अगर आपने configure करना है तो यहां से आप configure कर सकते हैं and 6 configure करना है तो यहां so फिलाल के लिए मैं IP version 6 की service कर देता हूँ disable यहां से इसे कर देता हूँ uncheck and IP version 4 कर देता हूँ configure so इसे select करते हैं and then properties and then यहां पर आप क्लिक करें use the following IP address and then assign your IP address जो भी आप चाते हैं या जो भी आपके network team ने आपको suggest किया है वो IP address आप यहां पर assign कर सकते हैं so यहां जो मैं अपने test environment में IP address configure करने वाला हूँ वो है 192.168.10.111 and then क्लिक करूँँगा मैं subnet mask पर subnet mask के अंदर अभी मैं कोई changes नहीं कर रहा हूँ so इसे अभी as it is छोड़ देते हैं then gateway अगर आपके environment में कोई gateway है तो आप यहां configure कर सकते हैं but mandatory नहीं है but अगर आप publicly काम कर रहे हैं so definitely I'm damn sure कि आपको without gateway काम करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा so gateway assign करना पड़ेगा but अगर आप testing environment में lab environment में काम कर रहे हैं तो आपको इसे configure करने की ज़रूरत नहीं है but मेरे environment में जो मेरा gateway है router का जो IP है gateway IP है वो है 192.168.10.1 then मैं क्लिक करूँ है यहां पर preferred DNS server so क्योंकि मैं इसी computer को यानि कि इसी server को इसी machine को मैं DNS server भी बनाने वाला हूँ so same IP address जो भी मैंने upper side पर add किया है वही यहां भी configure कर दूँगा so again 192.168.10.11 then आपके पास आता है alternate DNS server so अगर आपके environment में कोई alternate यानि की secondary या step zone DNS server चल रहा है so आप यहां configure कर सकते हैं so अभी हाल फिलाल के लिए तो हम इसे skip कर देंगे बट थोड़ी दिर बाद हमें इसकी जूरत पड़ेगी तब हम इस option पर आएंगे so फिलाल के लिए करते हैं इसे skip और क्लिक करता हूँ मैं OK बटन पर and then again close and close the console so finally हम लोगों के पास server opting system यहां available हो गया है इसके बाद हमने static IP address configure कर दिया है third thing मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि मेरा computer जो है अभी किस environment में काम कर रहा है work group में काम कर रहा है या domain में वो सारी चीज़े दिखा दूँ और साथ साथ आपको ये भी बता दू कि मेरा जो computer name है host name यानि की DNS server name वो क्या है इसको जानने के लिए मैं right click करता हूँ यहाँ this PC पर and then properties यहाँ आप देख सकते हैं कि सबसे पहली चीज़ मैंने जो operating system यूज़ किया वो है windows server 2019 data center edition next यहाँ जो मैंने इस server के साथ जो processor attach किया है वो है Xeon series processor है E5 और यह यहाँ पर 4 core processor है RGB RAM मैंने इस server के साथ virtual server को assign की है 64 bit का architecture है क्योंकि यह touch screen based नहीं है so यहाँ पर आप touch pen वगरा use नहीं कर सकते या touch screen से related जितने भी equipment है वो आप use नहीं कर पाएंगे इस computer का जो name है host name है वो है DNS SRV01 यानि कि DNS server 01 SRV का मतलब हम most of server ही बोलते हैं और अभी यह computer काम कर रहा work group environment में कोई भी domain environment नहीं चल रहा है well मैं आपको बता दूँ कि जब कभी हम domain environment की तरफ बढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें domain controller की ज़रूत पढ़ती है और domain controller भी जब कभी install करते हैं तो domain controller को भी DNS server की requirement होती है तो सबसे पहले यानि कि DNS को आपको install और configure करना पड़ेगा जैसी आप DNS configure करेंगे उसके बाद आप domain controller install कर पाएंगे और अपने environment को वर ग्रूप से domain में promote कर पाएंगे correct यानि कि machine अभी तक वर ग्रूप environment में है यहाँ पर मैं एक minor सा change करने वाला हूँ क्योंकि अभी तक मैं वर ग्रूप environment में काम कर रहा हूँ कोई domain environment मेरे यहाँ नहीं चल रहा है तो मैं minor change क्या करने वाला हूँ मैं क्लिक करूँ है यहाँ change setting पर जैसी आप यहाँ change setting पर क्लिक करेंगे system property open हो जाएगी आपने यहाँ computer name tab के अंदर change button पर क्लिक करना है and then click करें more button पर जैसी आप more button पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ option मिल जाएगा primary dns suffix of this computer so यहाँ पर आपको अपना domain name assign करना है so domain name यानि कि जो भी आप dns server पर domain name configure करेंगे वो domain name आप यहाँ पर assign कर दें so मेरे environment में जो domain name है वो है asnetworkzone.com so मैं assign कर देता हूँ आपके environment पर जो भी domain name है या test environment में आप जो भी setup कर रहे हैं आप वो यहाँ name xyz जो भी लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं so जरूरी नहीं है कि आप asnetworkzone.com ही ले so click करतों में आ ok again ok then ok यहाँ पर आप देख सकते हैं एक warning message मेरे पास आ रहा है कि इस server को एक बार reboot की requirement है so अगर आप इसे restart कर लेंगे तो ज़्यादा बहतर होगा so मैं इसे close करके restart सबसे पहले कर लेता हूँ यहीं पर मेरे पास एक pop-up आ गया है restart now का so मैं restart कर लेता हूँ थोड़ा सा wait कर लेते हैं server reboot होने का so finally मेरे server अब हो चुक है successfully मैं login कर लेता हूँ या दुबारा so यह हमने third requirement भी fulfill कर ली है और यानी कि अभी तक हमने अपने environment में तीन चीज़े configure कर ली है तीन चीज़ setting कर ली है सबसे पहली चीज़ हमने server OS यहाँ पर provide करा दिया था DNS को install करने से पहले दूसरा static IP address भी assign करा दिया है तीसरा DNS suffix entry भी कर दी है and finally अब हम लोग जा रहे हैं DNS server को install करने के लिए so जिसके लिए मुझे server manager console की जरूत पड़ेगी so यहाँ पर server manager console open हो चुकी है मैं इस server manager के छोटे वाले dialogue box को कर देता हूँ close क्योंकि अभी मुझे windows admin center की जरूत नहीं है and then मैं यहाँ click करूँगा add role and features यहाँ पर आपके पास एक wizard open हो जाएगी so यहाँ पर मैं click करता हूँ सबसे पहले next यहाँ कोई भी changes नहीं करने हैं क्योंकि same server पर ही मैं role install करूँगा कोई भी remote server पर मेरे को role install नहीं करने so locally install करूँगा तो मैं first option ही select कर लेता हूँ and then next correct यहाँ पर यह हमारे computer की detail and IP address भी दिखा रहा है और साथ साथ हमारा server operating system दिखा रहा है कि हमने कौन सा operating system use किया है तो मैं यहाँ click कर देता हूँ next and finally यहाँ आपको roles के अंदर बहुत सारे different different roles मिल जाएंगे लेकिन हम लोगों ने जो role install करना है वो करना है DNS server so मैं इसे select कर देता हूँ जैसे ही आप इसे select करते हैं आपके पास एक dialogue box open होगा जहाँ पर इसको requirement है कि जैसी आप DNS server role install करेंगे तो एक छोटा सा tool और install होगा that is rset यानि कि remote server administration tool so यह भी साथ साथ include होगा option को भी add on कर लेता हूँ यानि कि include कर लेता हूँ और click करता हूँ add features पर and then next यहाँ पर मैं कोई भी changes नहीं कर रहा हूँ देख सकते हैं यहाँ features के अंदर .net framework 3.5 and .net framework 4.7 दोनों ही option available है .net के scroll करें अगर features के अंदर तो यहाँ आपको rset भी मिल जाएगा जो कि भी यहाँ पर जिसके लिए हमारे पास एक pop-up screen आई थी so rset भी यहाँ पर है rest कुछ और भी चीजें हैं जो यहाँ पर features के अंदर अभी available है लेकिन अभी हमें इनसे related कोई भी काम नहीं करना है so हम इनकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं और क्या करते हैं click करते हैं next then next यहाँ मेरे पास डो options अब available है पहला option है install अगर आप इस server पर dedicatedly बैट कर यहाँ पर इस server को install करेंगे और in future अगर server को required हुआ restart करनेगा तो आपको manually करना पड़ेगा लेकिन अगर आप चाते हैं कि इसे install कर दें और अगर future में जरूत होती है तो यह server automatically restart हो जाए so आप यहाँ काम कर सकते हैं restart button पर भी tick लगा सकते हैं so इससे benefit ही होगा कि in a meanwhile time जब तक यह service install होगी आपको अगर कहीं बहार से आना है घुम गाम कर अपना जो भी रुका हुआ काम complete करना वो करकर आ सकते हैं but I guess server install और configure करने से ज़्यादा important कोई और काम नहीं होता और especially production environment में गर हम बैठे हैं तो बिलकुल भी नहीं right so फिलाल हम इस option को भी select कर लेते हैं but मैं यहाँ से कहीं नहीं जा रहा हूँ click करता हूँ yes and then install so finally थोड़ा सा यह यहाँ पर time लेगा DNS install करने से related इस process को थोड़ा सा time लगने वाला है तब तक wait कर लेते हैं so finally हम लोगों की DNS service successfully install हो चुकिए इस server पर मैं click कर देता हूँ close and जैसी आप close करेंगे तो यहाँ पर जैसे आकि आप यह roles देख रहें इसमें आपको DNS का भी एक option और यहाँ add-on हो जाएगा और अगर आप DNS को manage करना चाहते हैं यहाँ आप DNS पर अगर click कर देंगे console के अंदर तो यहाँ से भी आपको बहुत सरे options DNS को configure कर जिने से related आपको मिल जाएगे बट फिलाल मैं अभी यहाँ DNS को configure नहीं करने वाला हूँ आपको यह दिखाने वाला हूँ कि DNS का यह जो role है successfully इस server में install हो गया है इसके लिए सबसे पहले मैं close कर देता हूँ इस console को और इस computer के अंदर open करता हूँ console services.msc की उसे open कर लेते हैं यहाँ पर मैं आपको एक minor सा change दिखाने वाला हूँ जो की update हो चुका है यहाँ पर यहाँ पर आप search करेंगे DNS so यहाँ आप देखेंगे दो तरीके के आपको DNS मिल जाएंगे DNS client as well as DNS server by default हर कैसी computers के अंदर DNS client की जो service है वो active होती है चल रही होती है running state में होती है लेकिन क्योंकि हमने इस server पर इस dedicated machine पर अभी DNS का role भी install कर दिया है तो इसलिए यहाँ पर DNS server भी available है जो की running है लेकिन running का मतलब यह नहीं है कि हमने उस service को configure कर दिया running का मतलब यह है कि successfully चल रही है start हो चुकी है अब आप जो भी उसमें customization करना चाहते हैं configuration करना चाहते हैं वो कर सकते हैं so future में अगर आप चाहें DNS को restart करना DNS server को reboot करना उसके services को restart करना तो आप services.msc console की help से भी service को restart कर सकते हैं जिसके लिए आपको एक छोटा सा ही काम करना है या तो इस DNS server की जो आपको service लिख रही है यहाँ पर right click करेंगे यह option आदा restart या फिर आप इस service को select करते हैं तो आपको left and side में भी एक option नज़र आएगा restart का आप यहाँ से भी restart कर सकते हैं तो थोड़ा से यह time लेगी और उसके बाद service update हो जाएगी यानि कि restart हो जाएगी तो करतों में से close अब first option हम लोगोंने complete कर दिया है यानि कि यहाँ तक का जो मैंने भी काम किया है यह सारा का सारा काम आपको उन तमाम DNS servers पर करना होगा जो भी in future आपकी company यानि आपके environment के अंदर AS network zone domain के लिए काम करने वाले अभी configuration बाकी है तो चलते है DNS configuration की तरफ इसके लिए दो तरीके या तो आप click करें start button पर और यहाँ आप administrative tool कर देर आएंगे तो आपको यहाँ पर DNS की console मिल जाएगी आप यहाँ से DNS की console open कर सकते हैं या फिर आप directly run open कर ले यहाँ type करें dnsmgmt.msc msc का मतलब है Microsoft console सो मैं यहाँ पर press करता हूँ OK सो जैसे आप OK प्रेस करेंगे तो भी आपके पास DNS console open हो जाएगी मैं इसे expand कर लेता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे आपके server का name display हो रहा है सो मैं इसे कर लेता हूँ expand इसमें जितनी भी चीज़े आ रही है सभी चीज़ों को मैं कर लेता हूँ expand सबसे पहले चीज सो सबसे पहले यहाँ आ रहा है forward lookup zone then reverse lookup zone then trust point यानि की DNS set and finally हमरे पास है conditional forwarder जिनके बारे में हम already बात कर चुके हैं सो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पर forward lookup zone configure करने वाला हूँ मैं आप लोगों को बता दू कि जब कभी आप DNS configure करेंगे ऐसा नहीं है कि आप पहले reverse lookup zone जोन configure करते हैं और बाद में forward lookup zone configure करें नहीं पहले आपको forward lookup zone configure करना पड़ेगा बाद में आप reverse lookup zone configure कर सकते हैं सो इससे configure करना बड़ा असान है जैसे आपने forward lookup zone पे right click करना है and then new zone जैसे ही आप new zone पर click करते हैं आपके पास ये wizard open हो जाएगी इस wizard को मैं click करता हूँ next यहाँ पर हमारे पास option आ रहा है कि आप किस तरीके कर सब zone create करना चाहते है primary, secondary, stuff और fourth option अभी यहाँ पर highlighted नहीं है क्यों highlight नहीं है इसके बारे में हम बात करेंगे बाद में फिलाल focus करते हैं primary zone पर क्योंकि अभी हम सबसे पहला DNS server configure करने वाले यानि कि primary so primary option select करते हैं and then click करता हूँ next इसके बाद आपने अपने zone name enter करना है मैं आपको बता दू जो अभी कुछ देर पहले आपने server के DNS suffix में entry कराई थी यानि कि asnetworkzone.com वही name आपने यहाँ hit करना है so मैं type कर देता हूँ and then next so जैसे ही आप next करेंगे यहाँ पर आपके पास दो options available होंगे first option है do you want to create a new zone file or use an existing file that you have copied from another DNS server इसका कहने का मकसद छोटा सा है बड़ा simple सा है जैसा कि अभी हम पहली बार DNS server बना रहे हैं so बिलकुल भी tension ना ले आप first option ही select रखें create a new file with DNS file name यानि कि जो भी आपने zone name दिया है उसके साथ यह .dns add कर देगा यानि कि अपनी extension add on कर देगा जिस तरीकी से आप word में कोई file create करते हैं तो वहाँ पर उसकी एक extension आ जाती है .doc और जैसे कि यह भी हाल फिलाल हम latest word के MS word के अंदर बात करें तो वहाँ पर extension होती है .docs यानि कि .docx ऐसी excel में काम करते हैं तो .xls या फिर powerpoint में काम करते हैं .ppt तो यानि कि कहने का मकसद है हर file यानि हर software की खुद की एक extension होती है .so यहाँ DNS जो आप zone create कर रहे हैं उसके साथ एक file create कर रहा है .so that आपका database जितना भी होगा .as network zone से related वो इस file के अंदर से होगा .so उसके साथ उसकी extension ही लगा गा गा अगर आपके पास already existing file थी या कहीं रखी है .so आप उसे browse कर सकते हैं यहाँ पर add-on करा सकते हैं .otherwise आप first option ही रखें .so हमारे environment में भी कोई file exist ही नहीं करती है .so यहाँ पर यह बहुत जदा important option है आपके पास .which is dynamic updates यहाँ अगर आप देखेंगे तीन options आपके पास available होते हैं लेकिन अभी हाल फिलाल दो option ही available हैं .क्योंकि first option active directory से related है यानि कि यह option तब highlight होता है जब आपका यह dna server domain में member होता है क्योंकि मेरी machine domain में काम नहीं कर दी अभी तक वर ग्रूप में है तो इसलिए मेरे को दो option से ही काम चलाना पड़ेगा जब future में मेरे पास domain controller आएगा मैं इस machine को member join करा दूँगा यह नहीं की domain concepts की सो वहां मैंने बात करी थी dns attack की तो वो dns attack कहीं न कहीं इसी वज़े से होता है कि जब कभी हम option select कर लेते allow both non secure and secure dynamic updates यानि की मैं इतना पंगे बाजी नहीं करना चाहता भाई यह जो कोई मेरे से update लेना चाहता है कोई भी आके updates ले ले मैं ऐसे मतला primary से so अगर आप यह ऐसा इस तरीके का option highlight करना चाहते select करना चाहते तो कर सकते है otherwise मैं आपको recommend करूँगा आप workgroup environment में काम करें तो option select करें don't allow dynamic updates यानि की मैं manually updates कर लूँगा जिन कभी future में secondary पे updates रहूँगे तो manually मैं replicate करा लूँगा dynamic updates ना करें correct है so rest आपकी production environment के ओपर भी depend करता है कि आपका company में SLA क्या कहता है SLA का मतलब service level agreement होता है so SLA क्या कहता है उस भीहाँ पर भी आप configure कर सकते है but मेरे यह resource record इतने ज्यादा highly important या riskable नहीं है so philal के लिए केवल आप लोगों को testing environment में समझाने के लिए केवल मैं select कर रहा हूँ option allow both non secure and secure dynamic updates and then click करता हूँ मैं next पर and finally finish so यहाँ पर आप देखेंगे हमारा यह जो zone है यह successfully create हो गया है और यहाँ पर तीन resource record available है so a यहनी start of authority ns यहनी name server and a record so तीन resource record यहाँ पर आपके पास available हो गया and finally successfully आपने primary zone भी create कर लिया है वो भी forward look up zone के under right अब बारी आती है reverse look up zone की reverse look up zone को भी हमें configure करना पड़ेगा सेम ऐसा ही तरीके से जैसे कि अभी forward look up zone को configure किया था तो इसे भी कर लेते configure reverse look up zone पर मैं right click करूँगा new zone again मेरे पास wizard open हो जाएगी मैं यहाँ click करता हूँ next primary option select करेंगे यहाँ पर भी and then मैं अभी अपने environment में IP version 4 यूज़ कर रहा हूँ है 6 whatever जो भी आप अपने environment में यूज़ कर रहे हैं वो option select कर सकते हैं मैं select करूँगा IP version 4 क्योंकि 4 ही मैं यूज़ कर रहा हूँ then next जो भी आपके environment में network id है वो यहाँ पर hit कर दें so मेरा network id है 192.168.10 और click कर दे next यहाँ पर भी वही same चीज़ है यह बता रहा है कि आपका जो यह primary zone create कर रहा है reverse lookup zone के लिए उसकी DNS file create हो रही है so मैंने का ठीक है को issue नहीं है and then next again यहाँ भी allow both non secure and secure dynamic updates then click on next and finish so जैसी आप यहाँ पर click करेंगे और इसे expand करेंगे देखेंगे यहाँ पर आपको दो resource record display हो रहे है soa और ns यहाँ कोई भी a record नहीं आया well सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बता दू कि reverse lookup zone के अंदर a record यानि कि host record नहीं आता है यहाँ पर ptr record आता है जादा बड़ा process करने की ज़रूद नहीं पड़ेगी चोटा सच चेक आपको लगाना होगा और आपका pointer record बनकर ready हो जाएगा so कैसे वो बनाते मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे मुझे dns srv01 का pointer record create करना resource record create करना यहाँ पर so इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा forward lookup zone के अंदर यह जो मेरा primary zone है as network zone यहाँ पर अपने resource record पर right click करूँगा and then property यहाँ पर एक check box आ रहा है update associate pointer record आप इसे check कर दें और click कर दें ok बटन पर so जैसे ही आप ok बटन पर click करेंगे and अब click करें reverse lookup zone पर यहाँ एक बड़ refresh कर लें console को यहाँ आप देखेंगे आपका pointer record भी create हो गया successfully आपको कोई extra efforts नहीं करने पड़े correct एक और चीज मैं आपको बता दू कि अकसर कई बार ऐसा भी होता है हम लोगों के साथ कि जब कभी interview देने जाते हैं तो हम भूल जाते हैं कि name to IP और IP to name कौन सा zone हम लोगों के लिए काम करता है होता है नहीं होता है so इसे याद रखने का सबसे असान तरीका मैं आज आपको बता रहा हूँ हो सकता है आप लोगों को ये तरीका पता हो अगर नहीं पता तो आप इस चीज को notice कर ले जैसे ही आप यहां forward look up zone के primary zone पर click करते हैं तो यहां सबसे पहले क्या चीज आ रही है name और बाद में आ रहा है ip last में क्या रहा है name so इसका मतलब reverse look up zone जो query resolve कराएगा वो किस तरीकी query resolve कराएगा अगर कोई ip hit करता है so ip को name में resolve कराएगा correct है so मैं क्या करता हूँ सबसे पहले अभी तक हम लोगोंने क्या किया है dns server successfully install कर लिया है और finally primary zone configure कर दिया है for forward look up zone और reverse look up zone अब बारी आती है इस dns server को test करने की कि क्या मेरा dns server successfully काम कर रहा है या नहीं so इसके लिए मैं क्या करता हूँ command prompt open कर लेता हूँ एक tool use करूँगा ns look up so अब मैं open कर लेता हूँ command prompt इसके लिए मैं right click करूँगा या start बटन पर या फिर आप अगर right click नहीं करना चाहते तो window x भी press कर सकते हैं जो कि ह हमारा right click का ही काम करेगा और यहां आपको एक option display हो जाएगा command prompt admin तो आपको मैं recommend करता हूँ कि command prompt admin वाली console को आप यहाँ open करें क्यूंकि हम administrator से ही login है और यहाँ पर आप अपनी command run कर सकते हैं और command run करने के दो तरीके हैं पहला तरीका तो यह है कि आप type करे ns look up space let's suppose कि आप name को resolve कराना चाते हैं तो जिस भी server का name resolve कराना चाते हैं यानि कि जिन भी servers की entry resource record create हो चुके हैं DNS के अंदर आप उन server का नाम यहाँ लिख सकते हैं तो जैसा कि मेरे server का नाम है DNS SRV01 अगर मैं यह लिखता हूं क्या यह query resolve होती है तो press करता हूं मैं enter और check करता हूं बिल्कुल हो रही है जैसी मैंने DNS SRV लिखकर 01 enter press किया देखो यहाँ पर यह name भी दिखा रहा IP भी यह forward lookup zone के अंदर update है और यह reverse lookup zone का update है अब दुबारा से इसी command को मैं use करता हूं और यहाँ पर इस बार name ना use करके type करता हूं IP address 192.168.10.111 जो मेरे DNS server का IP address है यानि इसी machine का और अब enter करता हूं तो भी यह successfully दिखा रहा है correct है तो पहला तरीका तो यह है कि आप NS lookup को इस तरीके से use कर सकते हैं दूसरा तरीका है आप type करें NS lookup और प्रेस कर दें enter अब इससे होगा क्या कि आपको बार बार NS lookup command चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपने जो भी query resolve करानी है हो यहां से resolve करा सकते हैं for an example dns srv01 and press enter तो भी मेरी query resolve हो रही है और अगर मैं यह type करता हूं IP address 192.168.10.111 तो भी query resolve हो रही है correct है इसके लावा अगर मैं कुछ और name लिखूं let's suppose मैंने नाम लिखा xyz और press करता हूं enter so क्यूंकि DNS के अंदर resource security इस नाम का available ही नहीं है तो इसलिए यह failure ही दिखाएगा तो अभी फिलाल अगर आपने इस ns look up command से बाहर निकलना है तो बड़ा असा तरीका है आप type करे exit तो आप ns look up command से बाहर आ जाएंगे वापस से चलते हैं DNS console में और अब मैं यहाँ पर जो काम करने वाला हूं मैं कुछ और extra नए resource record create करने वाला हूं यानि कि जो future में मेरे company के अंदर AS network zone के अंदर और भी servers आने वाले हैं उन सभी के entry करा रहा हूं इसके लिए मुझे क्या करना होगा मुझे अपने forward look up zone के primary zone पर click करना है या तो आप यहीं AS network zone पर right click करें तो आपको resource record बनाने के options मिल जाएंगे या फिर आप इस white area के अंदर यानि कि इस task area के अंदर भी आप यहाँ पर right click करेंगे तो भी आपको same options available होंगे और जिस तरीके का आपने resource record बनाना है वो आप बना सकते हैं जैसे कि मैं एक host record और बना रहा हूँ जिसका नाम है अभी जैसे कि थोड़ी देर में हम DNS server secondary भी बनाएंगे तो उसी की मैं detail add करा देता हूँ DNS SRV02 इसके बाद उस server का IP address which is 192.168.10.112 और मैं चाहता हूँ कि automatically यहाँ पर मुझे PTR ना बनाना पड़े अलेकसे तो मैं इस check को tick रहने देता हूँ और click कर देता हूँ add host पर entry successfully create हो चुकी आप यहाँ देख सकते हैं वो entry हो गई है case sensitive again मैं बोलना चाहूँगा DNS नहीं है बिल्कुल भी तो मैं अपने और servers की entry भी यहाँ करा देता हूँ DNS SRV03 इसके बाद IP address 192.168.10.113 and then add host so यहाँ आप देख सकते हैं मैंने तीन resource record अभी create कियें जो की a resource record है एक resource record में create करना चाहता हूँ थोड़े अलग तरीके का यानि की alias record so क्योंकि अभी asnetworkzone.com बहुत बड़ा है lengthy है या DNS SRV01 बहुत बड़ा है मैं इसे दूसरे एक duplicate name में resolve कराना चाहता हूँ तो ऐसे केस में let's suppose मैं इसे resolve कराना चाहता हूँ वरगांक नाम से right so मैं यहां पर type कर देता हूँ वरगांक मैंने कहा कोई वरगांक लिखे तो query मेरी कहां जानी चीह है DNS SRV01 पर so इसके लिए मुझे क्या करना होगा इसमें आप देखेंगे तो थोड़ा सा option change है यहां पर browse का option आ रहा है नीचे तो आप browse बटन पर click करें then DNS SRV01 को expand करें फिर forward lookup zone फिर again asnetworkzone.com आपका जो primary zone था उसे अब आप क्या चाहते हैं कि जैसे कोई वरगांक type करें तो आपकी query जो है वो किस server पर इनमें से किस server पर redirect हो सो जिस पर भी redirect करना चाहते हैं आप कर सकते हैं so let's suppose मैं है select कर लेता हूँ DNS SRV01 and then okay again okay so यहां पर आप देखेंगे जैसे ही कोई वरगांक type करेंगा इसकी query किस पर जाएगी इस server पर और इस server के entry हैं already हो रखी है so again मैं इसकी भी टेस्टिंग कर लेता हूँ एक बार command prompt के अंदर again nslookup space वरगांक and then enter so आप देख सकते हैं जैसे मैं यह वरगांक लेक रहा हूँ तो भी query कहा है direct को रही है मेरी primary DNS server पर it means मेरा primary DNS server successfully चल रहा है इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है so अब यह production environment के लिए एक दम ready है rest आपने जो भी resource record यहाँ पर configure करने है वो आप कर सकते है इसके लावा यहाँ कुछ और extra add-on resource record भी आपको दिख रहे होंगे जैसे MX record so अगर आप exchange server बना रहे हैं install करने वाले future में company के लिए तो आप MX record बनाएंगे mail exchanger record जिसे हम बोलते है rest और भी बहुत सारे resource record यहाँ पर available होंगे फिलाल इस session में मैं यह सारे resource record नहीं बता पाऊँगा otherwise यह जो वीडियो है बहुत ज़ादा lengthy हो जाएगी already बहुत ज़ादा बड़ी हो चुकी है so फिलाल इसे करते हैं हम पर skip इससे पहले जैसे हम कभी secondary DNS server बनाएंगे हमें क्या करना पड़ेगा secondary के लिए भी कुछ requirements है कुछ parameters है fulfill करने पड़ेंगे वो parameters तो fulfill करने ही है जो अभी हमने already primary के लिए किये थे क्या कि server operating system हमें चाहिए so हम secondary को भी server operating system देंगे दूसरा static IP address चाहिए so static IP address भी देंगे हम तीसरा मतलब network same हो network same का मतलब कि आप communicate कर पा रहे हो doesn't matter कि आप physical wise location same रख रहे हो नए अगर आपकी locations अलग अलग भी हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है आपने public IP use किया होगा उस भीहाफ पर आप easily connect कर सकते communicate कर सकते क्योंकि मेरे environment में मैं LAN में काम कर रहा हूँ तो easily communicate कर पा रहा हूँ इसलिए मुझे यहाँ public IP address की जरुवत नहीं थी लेकिन अगर आप WAN में काम कर दें तो I'm damn sure 101% आपको public IP address की जरुवत पढ़ने वाली है so हम वहापर static IP address भी configure कर देंगे तीसरा जो requirement है वो यह है कि आपने primary server पर उसका resource record भी बनाया हो so मैंने resource record यहाँ already create कर दिया है चौती requirement आपको क्या करना पड़ेगा उस server पर भी वही DNS suffix entry करनी पड़ेगी so DNS suffix entry भी कर लेते हैं और फिर आगे का process करते हैं उस server पर एक बार चलते हैं लेकिन साथ-साथ एक छोटी और आपको changes करने पड़ेंगे अपने इस server पर क्या इसे मैं DNS console को करता हूँ minimize और चलते हैं ज़रा वापस से IP address setting में जहाँ पर मैंने IP version 4 configure किया था so आगे हूँ मैं IP address जहाँ मैंने अपना अभी server पर configure किया था यहाँ आप देखेंगे alternate DNS server so अब मैं बहुत जल दी यानि कि अभी थोड़ी दिर में ही मैं यहाँ पर एक और DNS server configure करने वाला हूँ secondary so secondary server की entry मैं कर दूँगा so कैसे होगा बढ़ा असान 192.168.10.112 अगर आप कहते हैं कि मेरे पास और भी जादा DNS server है तो उन servers की entry कैसे करूँ तो वो भी हो जाएगी tension लेने की जूरत नहीं है आप क्लिक करेंगे advanced बटन पर और क्लिक करेंगे DNS पर और यहाँ पर अपने और भी DNS servers की entry करा दे let's suppose जैसे मैं future में step zone भी configure करूँगा तो step zone की भी entry हम साथ साथ यहाँ कर सकते हैं add करता हूँ और यहाँ पर IP address add on करा देता हूँ 192 168 10.113 right and then ok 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 और close कर देता हूँ console so finally primary server को हमने configure कर दिया और secondary की requirement को भी ध्यान में रखते हुए हमने primary पर already pre settings कर दिया है तो चलते है secondary DNS server पर so secondary DNS server भी मेरा server 2019 है Microsoft का so इसमें भी मैं login कर लेता हूँ यहाँ भी server manager console open होगा सबसे पहले तो मैं इसे फिलाल कर देता हूँ close so फटाफट से यहाँ पर भी हम लोग requirement फुल्फिल कर लेते हैं तो मैं आपको दिखा दूँ कुछ detailing सबसे पहले इस computer के बारे में इस server के बारे में जैसा कि इस computer में भी मैंने same server 2019 data center edition server install है और इस computer को जो name है वो है cn यानि की DNS srv02 workgroup environment में अभी काम कर रहा है तो मैं इस computer पर सबसे पहले IP address assign कर देता हूँ और additional जो land card है इसे disable कर देता हूँ और यहाँ पर भी IP version 6 की service को disable कर देता हूँ और 4 को configure कर देता हूँ so मेरा IP address है 192.168.10.112 correct subnet mask पर क्लिक करता हूँ कोई changes नहीं होँगे gateway पर मैं अपना gateway IP address hit कर देता हूँ 192.168.10.1 इसके बाद मैं चलता हूँ preferred DNS के अंदर क्योंकि मैं खुद इस machine को DNS बनाने वाला हूँ so मैं यहाँ पर same IP address configure कर देता हूँ 192.168.10.112 इसके बाद alternate DNS यानि कि अगर आपका जैसे क्योंकि हम इस server को secondary बना रहे हैं तो आप primary server की entry add-on कर सकते हैं यहाँ पर 192.168.10.111 and then ok ok and close it close this console इसके बाद मैं यहाँ इस computer पर DNS suffix entry भी करा देता हूँ change setting change more and then domain name same domain name रहेगा कोई change नहीं होना है and then ok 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 close and restart now so again यह machine reboot होगी और थोड़ा सा time लगाएगी so यह ना meanwhile time थोड़ा सा वेट कर लेते हैं so मेरा server successfully अप हो चुका है मैं यहाँ कर लेता हूँ login so finally secondary server पर मेरा successfully अप हो चुका और server manager की console भी open हो चुकी और सारी requirement भी मैंने यहाँ fulfill कर ली है successfully अब बारी आती है यहाँ पर role install करने की तो जैसे कि हमने primary पर role install किया था same as it is secondary server पर भी role install कर लेंगे तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ add role and features wizard open हो जाएगी क्लिक करता हूँ next next यह हम लोगों के server की detail display कर रहा है यहाँ पर यह इसका hostname, IP address and OS so मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ next then select करता हूँ my dns server जैसी dns select करूँ यह pop up आ गया मैं क्लिक करता हूँ add features and then next यहाँ पर भी मैं कोई changes नहीं कर रहा हूँ next next and install so finally यहाँ थोड़ा सा और wait करना पड़ेगा हम लोगों को क्योंकि dns service install हो रही है so यहाँ आप देख सकते हैं successfully finally मेरा यहाँ भी इस machine पर dns server role install हो चुका है मैं इसे करता हूँ close and then again close this console and open करता हूँ dns server की console को so that मैं अपना dns server जो secondary है उसे configure कर सकूँ expand कर लेता हूँ console को सबसे पहले और इसके बाद इस server के अंदर जो भी करता हूँ मैं next यहाँ पर इस बार बस आपने क्या change करना है primary की जगा select कर लेना secondary so secondary में option select कर लेता हूँ and then next zone name assign करना है zone name वही है जो primary पर assign किया था asnetworkzone.com and then next यहाँ पर आपको अपने primary server का IP address हिट करना है which is 192.168.10.111 जैसे ही आप white area पे click करेंगे तो यह green में resolve करा देगा अगर यह red है तो इसका मतलब यह है कि आपका secondary DNS server अभी primary से communicate नहीं कर पा रहा है तो सबसे पहले आप उसे communicate करा ले correct so मेरे यहाँ पर यह successfully run हो रहा है तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं आ रही है मैं click करता हूँ next and then finish expand करता हूँ forward look up zone को यहाँ पर click करता हूँ यहाँ कुछ failure आ रहा है कोई issue नहीं है इसे अभी resolve कराएंगे कुछ देर में तब तक मैं reverse look up zone भी configure कर लेता हूँ same वैसा ही तरीका है जैसे कि मैंने महां भी configure किया था primary zone पर right click new zone wizard open हो जाएगी click करता हूँ next यहाँ पर भी मैं इस बार primary की जिगा secondary option को select कर लेता हूँ next ip version 4 में use कर रहा हूँ इसके बाद network id address में assign कर देता हूँ which is 192.168.10 next इसके बाद अपना primary server का IP address यहाँ पर मैं configure कर देता हूँ 192.168.10.111 and again white area पर click करता हूँ successfully resolve हो रहा है next and then finish अब मैं इसे भी expand करता हूँ यहाँ click करता हूँ देखता हूँ refresh करके देख लेता हूँ एक बार यह service को एक बार restart कर लेता हूँ मैं यहाँ पर यहाँ अगर आप देखेंगे अभी भी आपके पास यह failure आ रहा है तो कोई issue नहीं है एक छोटी सी change और आपने भी करनी है जो की primary server पर ही configure करनी है तो क्या changes होने है चलते हैं पर primary server पर भी और फिर देख लेते हूँ क्या changes होने वाले जिसके बाद automatically यहाँ पर primary के जितने भी रिसोर्स सी कोड थे secondary पर replicate हो जाएंगे correct तो चलते है primary server पर BNS की console को मैं open कर लेता हूँ और यहाँ पर आपने क्या काम करना है आपका जो primary zone है यानि AS network zone इस पर right click करना है और click कीजेगा property यहाँ पर आपको एक tab display होगा जिसका नाम है zone transfer आप इस पर click करें और यहाँ पर click करें only to the following server and then edit button पर click कर दें यहाँ पर अपने secondary servers चितने भी हैं उन सभी की detailing आप add-on कर सकते हैं so मैं हाँ add कर देता हूँ अपने secondary server का IP address which is 192.168.10.112 यहाँ पर यह failure हो सकता है कोई issue नहीं है आप इसे ok कर दें again notify edit के नीचे एक और आपके पास command button है notify आप इस पर भी यह same task कर दें the following server and then again secondary IP address 192.168.10.112 correct and then यहाँ देख सकते हैं आपके resolve हो रहा है ok करें apply करके ok कर दें so यह छोटा सा minor task था जो आपको primary पर और configure करना था अगर आप चाहें तो पहले भी यह काम कर सकते थे so चलते हैं वापस से secondary server पर और एक बार अपने resource यह जो zone है इसे refresh करके देख लेते हैं so refresh करने के लिए आप इसे f5 key को भी use कर सकते हैं या फिर आप DNS को ही restart कर लें वो ज्यादा बैतर होगा अब जैसे ही आप यहां refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके तमाम resource support जो भी primary पर configure किये गए थे वो यहां पर replicate हो गए है successfully आपको एक single resource support भी बनाने की जूरत नहीं पड़ेगी वैसे मैं आपको एक चीज़ और बता दू कि secondary पर आप चाहकर भी कोई resource support create नहीं कर सकते हैं अगर आप यहां right click करेंगे तो देखेंगे यहां पर कोई भी resource support का option बनाने का option नहीं आ रहा है option ही available नहीं है इसका मतलब जो भी management होगा वो centralized management होगा primary DNS server से ही DNS administrator जो भी resource support बनाना चाहता है वो create कर सकता है correct अब बारी आती है reverse look up zone की reverse look up zone अभी replicate नहीं हुआ होगा क्योंकि यहीं काम हमने primary पर reverse look up zone के लिए भी करना है तो मैं फटा-फट से कर देता हूँ so finally primary पर मैंने reverse look up zone के लिए भी यह काम कर दिया चलते हैं secondary server पर और एक बार re-verify कर लेते हैं कि हमारा reverse look up zone अपडेट हुआ है कि नहीं so refresh कर लेता हूँ मैं अगर आप long distance पे काम कर रहे हैं तो हो सकता है कि यहां थोड़ा सा update होने में यह time लगा है so अब मैं एक बार reverse look up zone को check कर लेता हूँ so आप देख सकते हैं यहां भी resource record मेरे तीनों के तीनों available है तो इसका मतलब secondary भी मेरा आप successfully काम कर रहा है so finally चलते हैं अपने तीसरे server की तरफ यानि की जिस पर मैं stub zone उसे configure करने वाला हूँ तो चलते हैं और मैं यहाँ login कर लेता हूँ इस server पर मैंने already कुछ pre settings configure कर ली है जो DNS के लिए required थी such as server operating system चाहिए तो यहाँ पर available है दूसरा static IP address चाहिए तो मैंने वा assign करा दिया है क्या address assign किया है अभी मैं आपको display कर दूँगा तीसरा DNS suffix entry वो मैंने already करा दी है क्योंकि उसमें unnecessary time waste होता है और आप लोगों को पता लगया होगा कि DNS suffix entry कैसे कराते हैं तो यह भी ध्यान रखेगा कई पार most of the time interviewer पूछ लेता है कि DNS suffix entry कैसे होती है तो वो आप portion ज़रूर ध्यान रखेगा next जो आप लोगों को requirement थी वो था DNS जो आपका primary server है उस पर resource record create करना तो वो भी already हो चुका है और चौता यहाँ DNS role install करने के prosperous अगर मैं बात करूँ तो यहाँ मैंने DNS server का role भी install कर दिया है केवल configuration बागी है तो यह सारी चीज़े मैं आपको फटा फट से दिखा देता हूँ और फिर चलते हैं DNS configuration की तरफ तो यहाँ आप this PC पर right click करें और मैं आपको दिखा देता हूँ property पर आकर कि मैंने क्या के customization कर ली है जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं server operating system मेरे पास है मैंने यहाँ DNS suffix entry करा ली है already यहाँ पर domain name मेरे display कर रहा है computer name के साथ साथ-साथ मैंने इस computer पर जो IP address दिया है वो भी मैं आपको display कर देता हूँ 6 वाला IP address मैंने disable कर दिया है और IP version 4 के अंदर मैंने इस machine को जो IP address दिया है वो है 192.168.10.113 इसके लावा gateway है 10.1 और DNS का IP सेम है यहाँ पर क्योंकि इसी machine पर मैं DNS भी इंस्टॉल करूँगा और alternate में मैंने अपना primary server का address add-on करा दिया बट अगर आप चाहें secondary server का IP address add कराना तो वो IP address भी आप add करा सकते हैं एडवांस बटन पर क्लिक करके आप add करा सकते हैं मैंने यहाँ भी तक कोई भी address add नहीं कराया secondary के चलो मैं add करा ही देता हूँ 192.168.10.112 subnet मास पर क्लिक करता हूँ कोई changes नहीं होंगे add ok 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 and close कर देता हूँ console finally सारी settings हो चुकी है role भी install हो चुका है बस केवल यहाँ DNS configure करना बाकी है अब आप में से जो लोग beginner है freshers हैं उन लोगों को बड़ा मजा रहोगा और सोच रहोंगे cache की यह console हमें मिल जाए और हम यहाँ पर step zone configure कर दे if I am not wrong क्योंकि जो भी बंदा server से related interest लेता है या interesting वाली चीज़े देखता है और जब चीज़े समझ में आ जाती है तो मन करता है कि खुदी फटाफट से काम कर लें तो चलते है फटाफट से बिना देरी करें step zone भी configure कर लेते है so यहाँ पर मैं administrative tool से DNS console open कर लेता हूँ इस console को मैं कर लेता हूँ expand और यहाँ पर DNS के अंदर जो भी मेरे को चीज़े display होती है इन सब चीज़ों को भी मैं एक बार expand कर लेता हूँ और फटा फट से configure कर लेता हूँ forward lookup zone पहले right click new zone wizard मेरे पास open हो जाएगी मैं click करता हूँ next और इस बार मैं option select करूँ third option step zone and then next zone name assign करा देता हूँ which is asnetworkzone.com and then next next primary server का IP address almost process सारा का सारा secondary DNS server पर आपने जो किया था बिल्कुल वैसे ही है यहां मैं अपने primary server का IP address assign करा देता हूँ and then next and finish यहां पर आपने कुछ नहीं करना है click करें थोड़ा failure detail आ रही है को issue नहीं है तब तक मैं reverse lookup zone भी configure कर लेता हूँ so मेरे पास wizard open हो गई है मैं click करता हूँ next stub zone next and IP version 4 network ID assign कर देता हूँ which is 192.168.10 and then next next IP address of primary server 192.168.10.111 and then next finish right so इसे भी मैं expand कर लेता हूँ यहां पर मेरे यह कुछ resource record आ गया है क्या forward lookup zone में आ गया है बिल्कुल आ गया है जैसे कि हम बात करें forward lookup zone के अंदर जैसे हमने stub zone में बात करी थी कि है सारे resource record नहीं आते है सारे resource record primary से replicate नहीं होते है यहां पर जो resource record replicate होते हैं वो तीन ही होते है first SOA start of authority दूसरा है NS यानि name server record और तीसरा host record of primary server not stub zone केवल primary server का यह pointer होता है एक तरीके से so that अगर in future stub zone resolve नहीं करा पाता है query तो यह redirect कर दे query को primary server पर वहाँ पर वो query resolve करा पाए correct SO इस तरीके से आप primary server secondary server और stub zone configure कर सकते हैं I hope यहां तक सारी चीज़े आपको समझ में आ रही होंगी SO finally यहां तक हम लोगों ने अभी जो primary, secondary and stub zone configure कर लिया बहुत interesting सी चीज़ थी और बहुत ज़्यदा असान भी थी correct अब चलते हैं अगले step की तरफ अगला step है हमारा मैं यहां पर क्या कर रहा हूँ server upgrade कर रहा हूँ secondary को primary में यानि role transfer कर रहा हूँ जो secondary server है उसे primary बना रहा हूँ बनाने का reason क्या है पहले यह समझ ले क्योंकि interview में भी अकसर यह सारी चीज़े हमसे पूछी जाती है correct SO यहां अगर मैं बात करूँ let's assume कि आपका जो primary DNS server है यह वाला server अगर आपका यह server crash हो जाता है और आपको यह suggestion दिया जाता है कि आपने जब कभी primary server बनाया था बहुत older हो गया hardware बहुत पुराना हो गया अब आपको ज़रुवत नहीं इस hardware की और latest hardware आपके पास available है जो कि secondary यानि कि जो secondary DNS server है वो सारी requirement फुल्फिल करता है और primary को हम restore ही नहीं करना चारे तो आप एक काम करो secondary को promote कर दो यानि अब आपको 101% यह पता है कि primary server future में restore ही नहीं होने वाला है तो ऐसे case में आप role transfer कर देते हैं और secondary को primary में promote कर देते हैं तो कैसे promote होगा वो सारी चीज़े देख लेते हैं इस session के अंदर इसके लिए सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा इस primary server को मुझे करना होगा close तो मैं primary server को यहां से कर देता हूँ power off यानि के shutdown वेट कर लेते हैं इसका सबसे पहले जब तक यह shutdown power off नहीं हो जाता है फिर चलेंगे move करेंगे हम यहां से secondary पर so finally आप यहां देख सकते हैं मेरा primary DNS server यहां power off हो चुका है अब मैं move करता हूँ secondary DNS server पर और मैं करता हूँ यहां role transfer यानि कि मैं इस server को promote कर रहा हूँ secondary to primary right so कैसे हमने promote करना है वो सारी चीज़े हम यहां देख लेते हैं इसके लिए मुझे क्या करना होगा सबसे पहला काम तो यह है कि जो आपका secondary zone है asnetworkzone.com आप इस पर right click करें और यहां पर आप इस zone की property पर आ जाए और यहां पर आपको दिख रहा होगा journal tab journal tab के अंदर आपको type में नज़र आ रहोगा secondary so अगर आपको यह भी identify करना है कि आप कौन से zone पर यानि कि DNS server पर तो आप काम कर रहे हैं लेकिन जिस DNS server पर काम कर रहे हैं वो secondary है, primary है या stub है आपको इसके बारे में identify करना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि just zone पर right click करें properties पर आए, journal tab में आपको display हो जाएगा secondary correct, so यह secondary यह मेरा zone है, मेरे को इसे primary में promote करना है तो मैं क्या करूँगा, change बटन पर click करूँगा और यहाँ पर मैं click कर दूँगा primary पर लेकिन यह बहुत important चीज़ है, ध्यान रखिएगा यह आप ध्यान रखे कि primary आपका DNS server ना चल रहा हो अगर वो भी चल रहा है और यह भी चल रहा है, तो यह crash होने के chances हो जाते हैं बहुत साथा, right, so मैं यह sure कर चुका हूँ पहले ही कि मेरा primary server हो चुका है power off, secondary server को अब मैं primary promote कर रहा हूँ so click कर देता हूँ, okay, so आप यहाँ देखेंगे primary यह update हो चुका है and then okay, so अगर अब आप यहाँ पर right click करेंगे again AS network zone यानि की इस zone पर, तो आप यहाँ देखेंगे आपके पास resource record create करने के options भी available है, correct, if I am not wrong कि अभी तक reverse look up zone हम लोगों का primary नहीं हुआ है, यह secondary ही है, यहाँ अगर right click करकर देखें तो कोई भी resource record create करने का option नहीं आ रहा है, it means मुझे इसे भी promote करना होगा तो मैं promote कर लेता हूँ, property पर click करता हूँ and then change और यहाँ से भी मैं से primary करता हूँ and then okay and again okay, right, अब दुबाया से मैं reverse look up zone के इस zone पर right click करता हूँ और यहाँ आप देखेंगे resource record create करने के आपको options available है, correct, so इस तरीके से क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर अपने DNS server को promote कर सकते हैं, secondary से primary, चलते हैं next portion की तरफ, next portion है, मैं यहाँ पर configure करने वाला हूँ aging और scavenging, बहुत important सा part है, क्योंकि जब कभी हम किसी DNS server पर काम नहीं करते हैं, जैसे कि for an example, हमारा इसी resource record के बारे में बात करते हैं, so यह resource record हो गया है, मेरे लिए useless, right, so वैसे तो आम तोर पर हम लोग क्या काम करते हैं, जब कभी server decom करते हैं या decommission का process करते हैं, तो decommission के process म यह भी एक काम होता है कि हमें DNS server के admin को update कराना होता है, कि यह server already decomm हो चुका है, और आप इस server का resource record delete कर लें, बट अगर DNS administrator ने वो resource record delete नहीं किया, यहाँ पर पढ़ा है, तो unnecessary DNS server पे तो wastagy हो रही है, हाला कि यह resource record इतना जादा space नहीं ले रहा है, बट फिर भी, तो अब ऐसे case में हम क्या करेंगे, यहाँ पर aging और scavenging configure कर लेंगे, so that यह जो unwanted resource record है, वो automatically remove हो जाए, यानि कि automatically delete हो जाए, DNS server से, so कैसे configure करते हैं, यह देख लेते हैं, aging और scavenging, इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, again अपने इस zone पर right click करना होगा, and then properties, जैसी property पर click करेंगे, general tab में आपको display हो जाएगा, यहाँ पर एक option और आपके पास to set aging और scavenging property, click aging, so आपको यहाँ click करना है, मैं इस पर click कर देता हूँ, right, so जैसी आप click करेंगे, आपके पास यह sub-dialog box open हो जाएगा, यहाँ पर आप इस checkbox पे click कर दे, अब आप जितने भी number of days add करना चाहते हैं, you can do that right, so for an example, मैं number of days increase करना चाहता हूँ, so मैं यहाँ कर देता हूँ 14 days, and again refresh interval time भी मैं 14 days करना चाहता हूँ, so आप यहाँ से यह setting कर दे, okay कर दे, okay, and again, okay, so यहाँ पर यह आपका forward look zone के लिए configure हो गया, अगर आप reverse के लिए करना चाहते हैं, तो same setting आपको यहाँ पर reverse के लिए भी क configure अगर करना है, तो अगर मैं नहीं चाहता कि मुझे individually जा जाकर दोनों zones पर यह काम करना पड़े, तो मैं यहाँ क्या कर सकता हूँ, अपने DNS server पर, जो मेरा server name appear हो रहा है, यहाँ पर right click करूँगा, को एक option display होगा, set aging और escape engine for all zones, right, so आप यहाँ से भी configure कर सकते हैं, आप इसे select कर दें और आप यहाँ देखेंगे number of days 7 default आ रहा है, but again अगर आप कम जादा करना चाहें, तो you can do that, so मैं से again से 14 days कर लेता हूँ, and then okay, apply कर देता हूँ, यह बता रहा है कि मैंने already यहाँ पर 14 days का refresh time लिया हुआ था, कोई issue नहीं है, मैं से okay करता हूँ, so यहाँ यह set हो गया, next, जिस topic की तरफ अब हम बढ़ रहे हैं, वो मैं यहाँ पर DNS के अंदर configure करने वाला हूँ, queries, और queries जैसा कि हम लोग जानते हैं, दो तरी की queries होते हैं, recursive और iterative, so अगर आपने उसे configure करनी हैं, तो कैसे configure करेंगे, आप यहाँ देख लें, इसके लिए आपने क्या करना है, के पास दो तरीकी की queries available है, simple और recursive, simple query को यहाँ पर हम iterative query भी कहते हैं, so जो भी आपने query select करनी हैं, आप कर ले, so जब कभी मैं आपको बता दूँ कि हम primary पर configure करते हैं, so most of the time हम लोग यहाँ पर select करते हैं, iterative, so यहाँ पर जो भी जिस तरीके की आपकी queries आपने configure करनी हैं, ज जो कोई भी है, आप option यहाँ समझना चाहें, या फिर recursive, so जो भी आपने configure करना है, जैसे आपने यहाँ से एक simple सा tick लगाना है, और कर देना है, okay, next, अब जिस topic की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, वो है, मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, round robin के बारे में, जैसे कि हमने बात कर रही थी, कि DNS के अंदर round robin एक technique है, जो की load balancing का काम करती है, जिसके भ्याफ पर DNS के उपर कोई load नहीं आता है, या नहीं specific DNS server के उपर कोई load नहीं आता है, clockwise वो काम करती है, तो मैं उसे आपको दिखा देता हूँ, कि किस तरीके से हम लोगों ने देखना है, कि हमा पर मैं आपको बता दूँ, आपने click करना है advanced button पर, यहाँ आप देख सकते हैं, round robin की technique already enabled है, या आपको अलग से add on कुछ नहीं करना है, यह successfully काम कर रही है, so not an issue. So friends, आज का session आप सभी को कैसा लगा, मुझे प्लीज आज ज़्यादा comment करकर बताएं, वीडियो को like करें, channel को subscribe करें, और अपने friends के साथ share भी कर दें, और bell icon भी प्रेस कर दें, so that आप AS network zone का कोई भी notification मिसना कर सकें, और आप AS network zone के community tab मर भी जाकर देख सकते हैं, कि upcoming session किस ची करने वाले हैं, आप लोगों के लिए, और in last एक चीज़ और कहना चाहूँगा, कि अगर आपका कोई suggestion है, या query है, so आप मुझे Instagram पर भी personally DM कर सकते हैं, Instagram का आपको link दिख रहा होगा, यहाँ पर, so Instagram पर भी मुझे follow कर ले, तो जल्दी मिलते हैं, next session में कुछ नई वीडियो साथ तब तक एक ही message convey करना चाहूँगा, be safe from corona